ब्रीज मोहन योग सेंटर में कमर दर्द को किस प्रकार से हम ठीक कर सकते हैं योग और आसनों के द्वारा आपको मैं ये सेतु बंध आसन का भ्यास इसमें आप देख सकते हैं कि दोनों पैरों को घुटने से मूड करके पूरा तलवा जमीन में सटा हुआ है एडी से लेकर के अंगोलियों तक और कमर के नीचे हम दोनों हथेलियों को सपोर्ट दे देते हैं और केवनी को थोड़ा और अंदर कियों ले जाते हैं बहुत सुंदर अभ्यास इसी में 5 से 7 सेकेंड तक होल्ड करते हैं एक दो तेन चा पांच फिर सांस को छोड़ते हुए नीचे क्यों रा जाते हैं इसे हम 5 राउंड करेंगे फिर एक बार करिए दोनों हां ठीक है एडी के पास पकड़ लेते हैं या नीचे हमें स्टेंड की तरह लगा देते हैं होल्ड करते हैं 4 से 5 सेकेंड की और आखों को बंद करके सांस को हम रोके हुए रहते हैं इस अभ्यास को लगातार चार से पांच सबको करना चाहें देखेंड जी के द्वारा अच्छा अच्छा भ्यास हो रहा है तो बहुत शुनर अभ्यास हां तो देखें चोटी बच्चियों के द्वारा भी सेतुबंध आशन का भ्यास हम चार से पांच बार जरूर किया करें सुबा सुबा या संध्यावेला में खाली पेट हो तो जिन्दिगी में कभी भी आपको कमर दर्थ नहीं होंगे और कभी भी कमर की समस्या नहीं होगी ये बहनों के लिए तो बहुत लवकारी है क्योंकि बहनों को लगातार कमर दर्थ की सिकायत होती है और क्योंकि इसकी कोई दवा नहीं है और इस अभ्यास को चार से पांच बार नेमित रूप से करने का प्रयास करेंगे इसके बाद मरकाटासन का पहला एस्टेप करिए और मरकाटासन का दूसरा एस्टेप करेंगे बहुत अच्छा देखिए यह अभ्यास हो रहा है मरकाटासन का अभ्यास है इसमें हम दोनों हाथों को कंधे के बराबर रखते हैं, दोनों पैरों को मोड़ करके, गर्दन बाई तरफ पैर को दाई तरफ कर लेते हैं, यह है मरकाट आसन का भ्यास, बहुत अच्छा भ्यास है, दोनों तरफ से धीरे धीरे करते हैं, यदि कमर में दर्द हो, तो जटका नहीं ल दो दो राउंड हम कर लेंगे इसमें बहुत अच्छा अभ्यास कर लेजिए इसके तीन स्टेप होते हैं तो पहला स्टेप कर रहा हूं फिर दूसरा स्टेप अभी में दिखा रहा हूं पैरों को थोड़ा फैला देते हैं और इस अभ्यास को करते हैं पैर फेलाओ छोटी थोड़ा अपने पैर फेला परी यह चोटी बच्ची है आप दोनों घुटना मोड़ो ऐसे करो ऐसे मोड़ो इसको गिरने दो ऐसे ठीक है अब फिर ऐसे उधर करना कमर दर्द के लिए बहुत तुरत लाव देने वाला भयास है मरकत आसं क्योंकि नाम से ही पता चल रहा है कि मरकट कहते हैं बंदर को तो बंदरों से लिया गया आसं है और बंदर को कभी कमर में दर्द होता नहीं है और देखते हैं कि कितने चतुराई से और एक डाल से दूसरे डाल की और वो फान जाता है और बहुत अच्छा भ्यास है, खुब सुन्दर भ्यास चल रहा है बहनों के द्वारा, मरकाट आसन का भ्यास, इसमें दूसरा स्टेप है, अभी हम दोनों पैरों में फासला बना लेते हैं, डेर से दो फीट क और दाइने पैर को पहले गिरा लेते हैं, फिर बाइने पैर का घुटना दाइने पैर के एणी पर चला जाता है, और थोड़ा होल्ड करते हैं, फिर इसी क्रिया को दूसरे तरफ हम बदल देते हैं इस अभ्यास को, पैर को बदल लेजी, वहीं से, अब पैर को हमने बदल मर्कट आसन का भ्यास भी 4-5 स्टेप प्रति दिन करना चाहिए किम्की पुरा मेरु दंड इसमें हलका सा मरोड खाता है और मेरु दंड जो मनके होते हैं जो मोतियों की माला की तरह होते हैं वो कभी भी आपस में चिपकते नहीं हैं और फ्री रहते हैं जब free रहेंगे मेरुदरंड लचीला रहेंगा हमारा तो कभी भी क्योंकि मेरुदरंड में ही सभी अंगों के master point होते हैं और इसलिए कि जिस व्यक्ति का मेरुदरंड जितना लचीला है उसी से पता चलता है को व्यक्ति कितना स्वस्त है जितना ही हम आगे जूकें उतना ही हम पीछे जूक सकें इसलिए हमेशा इन अभ्यासों को करना चाहिए आगे जूकने वाले अभ्यास और पीछे जूकने वाले अभ्यास इसमें मरकाट आसन के यह अभ्यास बहुत यह अच्छे है तो आज मैंने आपको दिखाया कि किस प्रक पैर को मोड करके और या तो दिवाल में सटा ले या अपने हाथों से पकड़ ले अंगुलिवों से कापी अच्छा भ्यास हां देख सकते हैं ये बहनों के द्वारा ये अभ्यास गर्दन को गिरा दीजी दाइनी तरफ हां दोनों हाथ बराबर रहना चाहिए इसमें पैर को से बदलके दूसरे तरफ से कर लेंगे दो तिन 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 स्टेप ले लेंगे कि अ कर कि अ है कि अ कि अ पहुत अच्छा व्यास हां इसमें होल्ड करना पड़ता है कम से कम आपको पांस से दस सेकेंड तक होल्ड कर एंग दो तो आप लोग एक बार ब्रिज मोहन योग चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक कमेंट के साथ साथ इसे हमें घर घर तक ले जाना है और भोजबूर जिले में एक भी वैक्ति कोई बिमार ना हो कभी कोई अस्पताल या डॉक्टरों के पास जाने के उन्हें नौबत ना आये ये तभी संभव है जब एक एक वैक्ति एक घर में नियमित रूप से योग हो घर में नहीं हो तो आप हमारे सेंटर में आ करके योग कलास कर सकते हैं और अपने सरीर को स्वस्थ बना सकते हैं त समधान कर सकता है और अभी आप देख सकते हैं कि यहां पर तो यह मरकट आसन का तीसरा स्टेप बहुत अच्छे तरीके सो रहा है से पिछे नीचे जो पैर होता है उसमें ध्यान देना पड़ता है कि वो बिलकुल ही सीधा हो और अगले अभ्यास में देख रहे हैं कि मकर आ को हतेली पे रख लेते हैं और एक एक पैर को मूडते हैं फिर दोनों पैरों को एक साथ मोड़ लेते हैं यह कि मकर असन का भ्यास। मोilo कि centa भ्यास के एक आप थोड़ा वहीं सटा लेजी